हारु फीक्स सैमसंग एसेवन डूस इस्क्रीन नॉट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सवागर अब सभी का तिक राच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर अपना आपको कैसे फिक्स करना होगा मैं आपको दोस्तों कुछ सॉलुशन बताऊंगा इसके रिगार्डिंग पर ठीक है आपका प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पर सॉल्फ हो सकते हैं अगर यह सौफ़वेर के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो जब भी दोस्तों यह चीज स्क्रीन वगरा डेमेज है तो यह दोस्तों एक हाड़वेर का एश्यू है तो आपको सिंप्ली टेग्निशन के पास जाके फिक्स करना होता है ठीक है लेकिन दोस्तों यहाँ पर मान दिजिए आपका स्क्रीन पर कोई भी डेमेज नहीं फिर भी आपको इस तरीके का प्रॉ कर लेना है उसके बाद भी दोस्तों हाड़वेर का एश्यू हो सकते हैं ठीक है तो जानने के लिए आपको वीडियो पुरा देखना है और वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करना है और अगर आप आनलाइन पे आपको करना क्या है अगर ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम आ जाते है आपका जो केस है दोस्तों उसको देखें ठीक है आपका जो बेक कवर है उसको रिमूफ कर दीजे और सारे साथ में दोस्तों आगर आपके स्क्रीन पे कुछ भी यहाँ पे स्क्रीन गार्ड वगरा लगाया ह हुआ है ठीक है कुछ टेंपर वगरा है तो उनको आप रिमूफ करके देखें ठीक है बेक कवर स्क्रीन गार्ड इस्टिकर्स तो उन सब को आप रिमूफ करके देखें आपने स्क्रीन से और स्क्रीन को थोड़ा साफ करके देखें क्योंकि दोस्तों अगर गाम वगरा लग रहते हैं basic reasons और basic solutions ठीक है काम हो जाते तो आप भी यह सबसे पहले करके देखे solve हो जाते problem ठीक है अगर problem solve नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप जाएए सेटिंग पर अपना storage चेक करें ठीक है अगर आपका storage दोस्तों completely consume हो चुका है storage फूल है तो इस तोरेज को 40 परसन या फिर 30 परसन आप फ्री आप करें storage clean up करने के बाद दोस्तों applications चेक किजिए अगर कोई भी बैट application से जैसे की ठाट पर्टी application यहाँ पर कोई भी unknown website से इंस्टॉल किया हुआ application तो उनको भी आप delete करें अगर बहुत सारे applications है तो उनको भी आप delete करें अगर unused है तो थोड़ा सा mobile को free आप करके देखिए ठीक है कई वर दोस्तों क्या होते है mobile लेक करते है फूल हो जाता है तो ठीक है अगर इससे भी दोस्तो प्रोब्लेम आ रहा है तो आप टाच चेक करके देखिए ठीक है अपने mobile पर टाच चेक करके देखिए उसके लिए दोस्तों आपको developer option चाहिए होगा यहाँ पर तो developer option दोस्तों मैं enable कर लेता हूँ तो दोस्तों about phone पर जाके आपको built number यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है software information के अंदर पर तो built number पर आपको साथ बार click करना है उसके बार mobile pattern आपको भर देना है और यह developer पर enabled हो चुका है ठीक है अभी developer option कहाँ पर है हमें वह सर्च करना है तो लास्क पर मिल जाएगा तो उसमें जाए इनेबल होना चाहिए आपका developer option तो यहाँ पर हमें करने screen पर आप slide करके देखें ठीक है इस तरह के से आपको ड्रोग करके देखना है screen पर अगर touch आपका काम नहीं करते तो touch यहाँ पर stop हो जाएगा और continue नीचे से होगा ठीक है यह running पर नहीं होगा अगर आपका touch इसी बीच में ठीक है problem करते तो touch जो है इस तरह के से यहाँ पर remove होके दुबारा से new touch करने सुरू हो जाएगा ठीक है तो आपको पता लग जाएगा किस area में आपका screen पर touch problem है ठीक है यह touch issue है या फिर क्या problem है आपको यही से पता लग जाएगा अगर आपका जो है यहाँ पर touch का issue आ जाते तो touch काफी जादा मीस होगा तो आप क्या कर सकते ताच को change भी कर सकते या फिर डिस्पले चेक करवा सकते किसी भी technician के पास जाके ठीक है तो इस तरह के से भी दोस्तो कई बार हम चेक कर सकते हैं सारी साथ दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है सौफिर अपडेट करना है सौफिर अपडेट करने से दोस्तों आपके मोबाइल पर काफी जारा improvement हो जाते जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है जाते हैं तो सौफिर को अपडेट करें और उसके बाद चेक करके देखें दोस्तों इससे काफी आपको फाइदा होगा और आपका problems भी यहाँ पर सौल्फ हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप अपने problem को fix कर सकते हैं by any chance अगर problem solve ना हो तो जाके ही आप अपने mobile को factory reset करें उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है general management पर जाना है reset पर click करना है और factory data reset पर click करते हुए आपको reset पर डबाके mobile password भर देना है और reset कर देना है ठीक है अगर उसके बाद भी same problem ही है तो आप किसी भी technician के पास या फिर service इंडेकर पास जाके fix कर सकते है वाइरिंग का issue हो सकते मा रबोट problem हो सकते यह display खराब हो गया होगा ठीक है कुछ भी problem यहाँ पर हो सकते तो वह check करने के बाद यह आपको पता चलेगा ठीक है उनके पास एक meter होते है उससे check करते तो उससे ही पता चलेगा तो इस तरह के से दोस्तो डिस्पले screen touch problem हामें fix करना होते हैं उमीद करते हैं आपको यह नहीं हो ऑता चलेगा बाता सिरीक सिर्थ।